Gyanvapi का मामला एक बार फिर से गर्मा गया है। अब हिंदू पक्ष की ओर से Gyanvapi के पूरे परिसर की ASI Survey की मांग की गई है, जिनकी याचिका Varanasi court ने स्वीकार कर ली है। आपको बता दूं, याचिका में पांच प्रमुख मांगे हैं। हिंदू पक्ष का दावा है कि अगर जांच पूरे परिसर की होती है तो ये साबित हो जाएगा कि gyanvapimasjid नहीं बल्कि पहले मंदिर था। नमस्कार, आप देख रहे हैं UPNEWS9 और मैं हूं आपकी दोस्त वेरोनिका। क्या है Gyanvapi का पूरा मामला हम आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले Varanasi court ने सर्वे को लेकर क्या कहा है, हिंदू पक्ष के वकील विष्णु जैन बता रहे हैं, जरा इसे सुनिए।
बाईस तारीख आज हमारी एप्लीकेशन पे बहस हुई और विपक्षीगण अंजुमन इंतजामिया कोर्ट में उपस्थित थे।
आज आज उन्नीस को
उनको एप्लीके सरकार भी उपस्थित थी। कोर्ट को उनकी एप्लीकेशन की कॉपी, हमारी एप्लीकेशन की कॉपी उनको रिसीव करा कराई जा चुकी है। कोर्ट ने उनसे जवाब तलब किया है। उन्नीस तारीख को बोला है वो अपने ऑब्जेक्शन दे दें और इस मामले की अगली सुनवाई बाईस तारीख को निर्धारित की।
आपने आपने आज आज जो
जो हमने आज मांग की थी, हमने पूरे परिसर की आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ द्वारा, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया द्वारा साइंटिफिक जांच की मांग की थी, जिसमें विपक्षी गणों को उन्नीस तारीख तक अपना ऑब्जेक्शन फाइल करना है और बाईस तारीख को उसकी अगली सुनवाई होगी।
ये साइंटिफिक सर्वे और क्या मतलब, जैसे जीपीएस सर्वे की एक बात आ रही है।
जी सर, साइंटिफिक जीपीआर होता है ग्राउंड पेनिट्रेटिंग रेडार।
नहीं नहीं, हाँ।
वो एक रेडार टेक्नोलॉजी है कि अगर कहीं आर्टिफिशियल वॉल है तो वो बता सकती है कि इसके पीछे या क्या-क्या स्ट्रक्चर्स मौजूद हैं। साथ ही साथ डेटिंग, डेटिंग की एक्सरसाइज मांगी है कि जो पिलर्स हैं, जो खंबे हैं, जो वेस्टर्न वॉल है, जो हिंदू मंदिर का भग्नावशेष है, जो तीन डोम है उसके नीचे जो हिंदू मंदिर का शिखर है, जो चीख चीख के कह रहा है कि हिंदू मंदिर का शिखर है और हिंदू मंदिर का भग्नावशेष है, उसकी डेटिंग एक्सरसाइज की जाए, उसकी जांच की जाए। ये सारी मांग की है। सीपीसी के order twenty six rule ten A section forty five Indian evidence act इसकी इजाज़त देता है, इसीलिए एप्लीकेशन माननीय डिस्ट्रिक्ट कोर्ट Varanasi में दी थी। सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के कंप्लायंस में ये एप्लीकेशन दी गई है और इसलिए अब इसकी अगली सुनवाई बाईस तारीख को होगी।
आज से ठीक एक साल पहले गांव में Shivling होने के दावे की पड़ताल हुई थी। वीडियोग्राफी की गई जिसमें Shivling की आकृति मिली थी, लेकिन ये विवाद खत्म नहीं हुआ। अब इस केस में नया मोड़ आया जब हिंदू पक्ष ने पूरे परिसर में ASI Survey की याचिका Varanasi court में दाखिल की और इस याचिका को स्वीकार करते हुए कोर्ट ने बाईस मई को सरकार और मस्जिद कमेटी से जवाब मांगा है। आपको बता दूं कि क्या है हिंदू पक्ष की मांगे।
पहली मांग, Gyanvapi के पूरे परिसर की ASI जांच हो। दूसरी मांग, कथित मस्जिद की पश्चिमी दीवार की जांच हो। तीसरी मांग कि मस्जिद के तीनों गुंबदों की जांच की जाए। और चौथी मांग कि गुंबद के नीचे मंदिर नुमा आकृति की जांच हो। पांचवी मांग, जीपीआर यानी ग्राउंड पेनिट्रेटिंग रेडार से हर चीज का सर्वे किया जाए। अधिवक्ता विष्णु शंकर जैन ने कहा कि देश की जनता को Gyanvapi से जुड़े इन सवालों के जवाब मिलने जरूरी हैं। Gyanvapi में मिली शिवलिंग नुमा आकृति कितनी प्राचीन है? विवादित स्थल की सच्चाई क्या है? विवादित स्थल में नीचे जमीन में क्या सच दबा हुआ है? मंदिर को ध्वस्त करने पर उसके ऊपर तीन गुंबद कब बनाए गए? तीनों गुंबद कितने पुराने हैं? ये सारे सवालों के जवाब जनता चाहती है। दरअसल Gyanvapi केस में कई मामले दर्ज हुए थे। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के आदेश के बाद सभी केस पर एक साथ सुनवाई शुरू हुई। दरअसल Varanasi court ने सुप्रीम कोर्ट का हवाला देते हुए साइंटिफिक सर्वे से इनकार कर दिया था, लेकिन हाई कोर्ट ने 12 मई को जिला कोर्ट के फैसले को पलट दिया और फ्रेश ऑर्डर पास करते हुए कार्बन डेटिंग का आदेश दिया। हाई कोर्ट का कहना था कि अगर शिवलिंग को बिना नुकसान पहुंचाकर सर्वे किया जा सकता है तो फिर कार्बन डेटिंग होनी चाहिए। इस मामले में 22 मई को ASI को कोर्ट में जवाब देना है, इसलिए 22 मई को ही इस मामले की भी सुनवाई की जाएगी। आपको बता दूं, दोनों मामले साथ चलेंगे। याचिकाकर्ताओं का मानना है कि जल्द इस मामले में फैसला हो जाएगा और महादेव मस्जिद से आज़ाद हो जाएंगे।
कि जो संपूर्ण Gyanvapi परिसर का उद्धार हो सके। हम अड़तीस साल से Gyanvapi के लिए संघर्ष कर रहे हैं और यह एक जो है हम विजय के ड्योढ़ी पर आ चुके हैं। विजय अवश्य हमारी होने वाली है। आज पुनः जो है हम लोग नए वाद दाखिल कर, करने जा रहे हैं। उस वाद में यह रहेगा कि जो केवल मात्र शिवलिंग तक ही जो है वैज्ञानिक जांच हो, बल्कि संपूर्ण मस्जिद परिसर में जो है।
इससे पहले Gyanvapi में शिवलिंग मिलने के एक साल पूरा होने पर हिंदू महिला याचिकाकर्ताओं ने एक साथ वकील विष्णु शंकर जैन विश्वनाथ मंदिर में मौजूद विशाल नंदी का दर्शन पूजन करते हुए नजर आए थे। साथ ही उस दर्शन पूजन के बाद उन्होंने Gyanvapi परिसर के सर्वे कराने की मनोकामना पूर्ण होने का आशीर्वाद मांगा था, जिसमें पहला पड़ाव आज कोर्ट से पार हो चुका है।
किया है नंदी जी के बगल में हम लोग जितने पिटिशनर थे और वो अधिवक्ता लोग, और बाबा से हम लोग यही कामना किए कि बाबा जल्दी से यहाँ से मुक्त होइए आप।
और हम लोग जीपीआर द्वारा यहाँ से सर्वे का मांग किए हैं कि जो सर्वे में अधूरा रह गया है पिछले बार, इस बार वो पूरा हो जाए। नंदी भगवान के ठीक सामने, नंदी भगवान के बगल में हम लोग बैठ के रुद्राभिषेक किए और बाबा से आशीर्वाद लिया कि बाबा जल्दी मुक्त हो जाइए और हम लोग सारे जितने सनातन हिंदुस्तान है सब सबको मतलब दर्शन दें।
तो ये थी gyanvapimasjid को लेकर UPNEWS9 की रिपोर्ट। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं तो इन्हें लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आप हमें Facebook पर देख रहे हैं तो हमें फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही हमारे वीडियोस को अपने फ्रेंड्स में शेयर करें ताकि ये जानकारी उन तक भी पहुंचे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।